अरे रुको जरा सबर करो अब यहां तक आ ही गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो कोरोना की दूसरी लहर में भारत में हाहाकार मचा रखा हर कोई इस खतरनाक बीमारी से परिशान हो गया जिसके चलते लोगों को कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है लेकिन ऐसे में कुछ स्टार्स हैं जो की मौलदीव छुट्टिया मनाने पहुँचें और लगातार वहां से तस्वीरें शेर कर रहे हैं वही कुछ स्टार्स ऐसे भी हैं जिनका ये मानना है कि मुसीबत के समय में स्टार्स को ऐसी तस्वीरें नहीं पोस्ट करनी चाहें भले ही वो कहीं भी जाए नवाजुद्दीन सिद्धिकी और शुती हसन के बाद अब बॉलिवुड आक्टर अनु कपूर ने ऐसे ही स्टार्स पर नाराजगी जाहर की उनका एक पोस्ट सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रा अनु कपूर ने ट्विटर पर नाराजगी जाहर करते हुए लखा मैं काफी विनम्रता के साथ सभी रईजादों और मशूर लोगों से एक निवेदन करना चाहूँगा वो लोग चाहें तो वो विदेशी स्थानों पर छुट्टियां बेशक मनाए लेकिन अपनी कोई तस्वीर इस दौरान पोस्ट ना करें क्योंकि इस समय इस दुनिया के अधिकांश लोग महमारी से जूच रहें यहां तक कि वो खुद को सुरक्षत रखने के लिए लड़ाई लड़ रहें किसी को जला के मजलूमों की बद्धुआ क्यों ले ले अब अनू कपूर का ये पोस्ट काफी चर्चा में आ गया है इससे पहले एक बाचीत के दौरान नवाजुद्दीन सिद्धी ने भी ऐसे स्टास पर नाराजगी जाहिर की थी जो मालदीव छुटिया मनाने गए थी और सोशल मीडिया पर अपनी फोटोस पोस्ट कर रहे थी उन्होंने कहा था मालदीव को इन लोगों ने पूरी तरह से तमाशा बना रखा तूरिजम इंडस्ट्री के साथ उनके क्या अरेंचमेंट है मुझे नहीं पता लेकिन इंसानियत के नाते प्लीज अपनी जो तस्वीरे हैं विकेशन की वो अपने पास ही रखे कुछ तो शर्म कर ले लोगों के पास खाने के पैसे नहीं नवास के अलावा श्रूती हसन ने भी नाराजगी जाहिर की थी उन्होंने कहा था मुझे खुशी है कि वो विकेशन पर गए उनके पास इसका अधिकार है लेकिन मेरा व्यक्तिगत तोर पर मानना है कि ये ऐसा वक्त नहीं है कि आप बिना मास्क के पूल या समुद्र किनारे पर मस्ती करें ये सभी के लिए मुश्किल वक्त है और कई लोग ऐसी कठिन पर स्थितियों का सामना कर रहे हैं जिनका अंदाजा भी नहीं लगाया जा सकता मेरा मानना है कि आपके पास जो प्रिविलेज है इसके लिए आपको लोगों का आभारी होना चाहिए ना कि ऐसी कठिन पर स्थितियों में सुविधाओं का दिखावा करना चाहिए बतादे के हाली में रंबीर कपूर, आलया भट, टाइगर श्रोफ और दशा पाटनी जैसे स्टास छुट्टियां बिताने मालदीव कहे थे देश में जिस तरह के फिलहाल हाला थे उसे देखते हुए इन स्टास का देश से बाहर जाना और अपनी फोटोस पोस्ट करना आम जनता को भी रास नहीं आये था सोशल मीडिया पर ये सभी स्टास बुरी तरह ट्रोल हुए है वया मालदीव के टूरिजम मंत्राले ने एक ट्वीट कर जानकारी दी है कि उन्होंने 27 अप्रेल से भारत से मालदीव की यात्रा करने वाले सभी टूरिस्ट के एंट्री पर पाबंदी लगा दी वैसे अनुक अपूर के स्ट्वीट पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और बॉलिवुट से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ अरे रुको ज़रा सबर करो अब यहां तक आ ही गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो अरे बने रहे हमारे साथ